नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सचिन और आज हम बात करेंगे कि सर्दी के मौसम में ये जो केले के पौधे हैं, ये पीले पड़ जाते हैं। बहुत से किसान मुझसे पूछते हैं कि ये हमारे पौधे हैं, ये पीले पड़ गए हैं, तो घबराने की बात नहीं है। सर्दी के मौसम में पौधे पीले हो जाते हैं सर्दी के मौसम के कारण, अत्यधिक सर्दी के कारण। और जैसे ही जैसे ये सर्दी कम होती जाती है और फिर पौधे अपने हरे रंग में आना प्रारंभ कर देते हैं। तो बिल्कुल निश्चिंत रहें। और कुछ लोग ये कहते हैं कि पेड़ी को रखना चाहिए या नहीं, हर वर्ष नए पौधे लगाने चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको सुभाष पालेकर प्राकृतिक कृषि में एक अद्भुत परिणाम जो देखने को मिला है वो मैं आपको साझा करूँगा। ये जो आप जो केले की घार देख रहे हैं, मैं और भी दिखा रहा हूँ, ये पेड़ी है। इसका जो मुख्य पौधा था वो पिछले वर्ष, गुलशन भाई <laughs> पिछले वर्ष वो पौधा हमको फल दे चुका है और उसकी ये पेड़ी है। तो जो पेड़ी से जो मुख्य पौधे के आसपास से जो पौधे निकलते हैं उसी में से एक पौधा हमने ये छोड़ा हुआ, उस पर अब दोबारा ये ज़बरदस्त फ्रूटिंग हुई है। तो अंतर क्या आया है? अंतर ये आया है कि हाइट में बढ़ोतरी हुई है। जो पौधे की हाइट उस समय छः से सात फीट रहती थी, वो आज इसकी लगभग दस से बारह फीट, दस फीट तो आसानी से है, दस से बारह फीट कोई कोई पौधे हैं। तो हाइट बड़ी है, मतलब ये देसी की ओर कन्वर्ट हो रहा है एक तरह इसको बोले कि। प्राकृतिक कृषि में गुरुजी बताते हैं कि हम जब प्राकृतिक कृषि निरंतर करते रहते हैं तो वो अपने मूल स्वरूप में पौधा आना शुरू हो जाता है। अभी आप देख रहे हैं ये जो पौधा है, ये एक इस मुख्य पौधे का बेबी प्लांट है एक तरह, ये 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 पेड़ी है इसकी, ये थर्ड जनरेशन है। तो आप इसकी एक पौधा, छोटा सा ही पौधा इसको कहेंगे, और देखें आप इसकी लंबाई। अब जब तक ये फ्रूटिंग देगा तब तक ये मुझे मानना है ये पंद्रह फीट तक लंबा जाएगा। बस ये थर्ड, मतलब थर्ड ईयर में या तीसरी साल में ये पूरी तरह देसी केला अपने देसी स्वरूप में हो जाएगा, ये देसी केला मान्य होगा। तो बिल्कुल नहीं ऐसा करें कि हर बार नया केला पौधे उखाड़ कर लगाएं, और ऐसा कुछ नहीं है। आप पेड़ी छोड़िए, एक पौधा छोड़िए विपरीत दिशा में और उससे आप फल लीजिए। देखिए आप ये ये सेकंड ईयर का है, आप इसकी फ्रूटिंग देखिए, ज़बरदस्त है। क्वालिटी देखिए आप, कोई आपको कैसा भी कुछ भी स्पॉट नहीं मिलेगा। ये थोड़े बहुत मिट्टी के आपको दिखाई दे रहे हैं, बारिश हुई है अभी तो पत्तों के ऊपर से ये मिट्टी आ जाती है। आसपास यहाँ रोड है तो काफ़ी थोड़ा चलन रहता है। मैं आपको बात करूँ, ये देखिए आप, हमने इसके आसपास मिट्टी चढ़ाई है। आपने, आप ये देख रहे होंगे यहाँ कोई भी केले का पौधा गिरा हुआ नहीं है। इसका कारण क्या है? हमने इसको बांधा नहीं है। हम देखते हैं जगह जगह इसको बांधना पड़ता है पौधे को एक दूसरे से। यहाँ क्या किया है, थोड़ी मेहनत ज़रूर लगती है इसमें। ये देख रहे हैं आप, इस पे हमने पूरे पे मिट्टी चढ़ाई है पौधे को।
पूरे
पूरे पर मिट्टी चढ़ाने के बाद इसको एकदम से मजबूती दे दी है, इसलिए ये टिका रहता है पूरा। आप इसकी मोटाई देख रहे हैं, इससे फ्रूट मिल गया है।
ये ये तो कट चुका है।
ये देखिए, और पानी देना भी बहुत आसान हो जाता है। ये पूरे इन गोल घेरों के आसपास पानी घूम जाता है। इसी में जीवामृत हम छोड़ देते हैं तो पूरे बहुत सम मात्रा में पानी पूरे खेत में जाता है। और इसी के पत्ते काट कर इसकी जो मल्चिंग है, काष्ठाक्षर होता रहता है। तो एक बार पौधा लगाना है आपको, अच्छे पौधा लगाना है और सालों साल फ्रूटिंग लेनी है, फिर आपको उसमें कुछ नहीं करना, सिर्फ हर बार आपको फसल लेनी है, मिट्टी चढ़ानी है, पानी लगाना है, जीवामृत लगाना है और साल में एक बार घन जीवामृत लगाना है जब मिट्टी चढ़ाएँ उससे पहले, और जीवामृत पिलाना है मिट्टी को, बस यही करना है आपको बिल्कुल। और सर्दी के मौसम में ये पीला पड़ जाता है, घबराने की कोई बात नहीं है। और ये शिवरात्रि के बाद ये अपने मूल स्वरूप में आने लगता है, हरा होने लगता है, नए नए पत्ते निकलने लगते हैं। तो यदि और कोई भी प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं मुझे। तब तक के लिए नमस्कार।